मैं मनीष स्वागत करता हूं आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, ntpc की वैकेंसी बढ़नी थी, लेकिन क्या बढ़ा ये मैटर हो गया। कहने का मतलब ये था कि वैकेंसी के बढ़ने की उम्मीदें इसलिए की जा रही थी कि चूंकि वैकेंसी कम थी, लेकिन जहां पे बढ़ने की उम्मीद की जा रही थी वहां पे नहीं बढ़ी, किसी और जगह बढ़ी। क्या मामला है आप देखेंगे कि अभी अभी नोटिस आया है, तमाम चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ntpc की तैयारी कर रहे हैं तो किरण पब्लिकेशन की कुछ बुक आपके लाइब्रेरी में होनी चाहिए। रेलवे के रीजनिंग के शॉर्ट पेपर सतासी सौ प्लस और रीजनिंग के ही आपके सतासी, सतासी सौ प्लस आपके इंग्लिश में भी ये आ जाते हैं, मैथ्स के भी इसी तरीके से क्वेश्चन बैंक आते हैं। आपके रेलवे के ऑल एग्जाम सामान्य जानकारी और विज्ञान के भी शॉर्ट पेपर आते हैं, तो ये भी आपके लाइब्रेरी में होनी चाहिए, यानी कि पढ़ने के लिए। और आपके सी बी टी वन के लिए शॉर्ट पेपर जो वन से सिक्सटी सेट है वो आपके ntpc के, वो भी आप खरीद लीजिएगा। और ntpc का ही आपके इकसठ से एक सौ उनतीस सेट जो है वो टीसीएस के शॉर्ट पेपर प्रीवियस ईयर के हैं, वो भी खरीद लीजिएगा। इन सभी बुक को परचेज करके ntpc की तैयारी आप हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं। तो मैं बात कर रहा था कि क्या बढ़ा, क्या नहीं बढ़ा और क्या बढ़ना चाहिए। देखिएगा, सबसे पहले हम नोटिस पे आ जाते हैं कि नोटिस क्या कह रहा है। देखिएगा, कोरिजेंडम की हम बात कर लेते हैं तो कोरिजेंडम यहाँ पे टू आया है और ये आया है अभी अभी के डेट में, देखिए पाँच दस दो हज़ार चौबीस के डेट में। अब हम इस चीज़ को देखते हैं तो क्या देखने को मिलता है कि यहाँ पे आपका रिवीजन ऑफ वैकेंसी देखने को मिलता है। C E N zero five two thousand twenty four non technical popular category, यानी कि ग्रेजुएट लेवल की जो वैकेंसी है उसमें रिवीजन ऑफ वैकेंसी देखने को मिलता है। रिवीजन के नाम पे क्या धोखाधड़ी हुआ है ये भी आप देख लीजिएगा कि यहाँ पे मात्र जो है वैकेंसी जो बढ़ी है, देखिएगा बैकलॉग जो वैकेंसी है आपके दो सौ चौंसठ पहले वैकेंसी थी। देखिएगा grand total all RRB before backlog vacancy दो सौ चौंसठ और उसके बाद जब बढ़ के हुआ है वो आपके दो सौ सत्तर हो गए हैं। अब दो सौ सत्तर हुए हैं, इसका मतलब मात्र कितना का वैकेंसी इंक्रीज हुआ है, आपके छः वैकेंसी की इंक्रीज हुआ है। आप कहेंगे कि इतना कम वैकेंसी कैसे है, दो सौ चौंसठ ही कैसे वैकेंसी आप बता रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ कि मात्र तीन जोन में ही ये वैकेंसी बढ़े हैं और छः जो वैकेंसी बढ़े हैं यहाँ पे देखिएगा, एक कोलकाता में एक वैकेंसी बढ़ा है, मालदा में एक वैकेंसी बढ़ा है, रांची में एक वैकेंसी बढ़ा है और टोटल तीन वैकेंसी यहाँ पे आपको जो है वो देखने को मिल रहा है। ये आपका दूसरे या, या मालदा में एक ये है और ये तीन, सॉरी हाँ तो तीन छः हो गया। तो टोटल आपके छः ही वैकेंसी बढ़े हैं, ये बैकलॉग वैकेंसी है। तो आप कहेंगे कि सर ये दो सौ साठ चौंसठ ही वैकेंसी था, वैकेंसी तो काफ़ी हज़ार में थे। तो ये जो वैकेंसी है वो आपके पी डब्ल्यू बी डी जो कैंडिडेट है उनके लिए है। यहाँ पे देखिएगा, Recruitment for various post of non-technical popular category graduate was published CEN zero five two thousand twenty four on website जो है वो तेरह नौ दो हज़ार चौबीस को पब्लिश हुआ था। Subsequent To inclusion of vacancy of PWBD as per statutory provision, uh, the vacancy as published in annexure B, annexure B में जो टेबल है उसमें पब्लिश है। Of detail centralised employment notice C E N zero five two thousand twenty was revised are revised in term of para one point one zero of C E N, यानी कि इसको रिवाइज किया गया है। और एक चीज़ और रिवाइज किया गया है, last date of submission of application only for P W B D candidate, यानी कि सिर्फ और सिर्फ P W B D candidate के लिए ही बढ़ा है और पी डब्ल्यू बी कैंडिडेट को ही सिर्फ टाइम बढ़ाया गया है कि उनका जो क्लोजिंग जो डेट है उसको एक्सटेंड करके यहाँ पे देखिएगा क्लोजिंग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन जो है वो बीस दस दो हज़ार चौबीस कर दिया गया है। डेट ऑफ फी जो पेमेंट है वो है आपके इक्कीस दस दो हज़ार चौबीस टू जो है वो आपके बीस दस दो हज़ार चौबीस कर दिया गया है। और उसके बाद यहाँ पे दे रखा है डेट ऑफ मॉडिफिकेशन जो विंडो है उसमें भी चेंजेस देखने को मिला है तेईस दस दो हज़ार चौबीस से तीस दस दो हज़ार चौबीस। तो ये सिर्फ और सिर्फ P W B D candidate के लिए ही बढ़ोतरी है और जो जनरल कैंडिडेट है, जनरल इन the sense की जो ठीक ठाक है यानी कि non P W B D candidate या एक्स सर्विसमैन है, ये सब के लिए वही कंडीशन है। तो इसको उस तरीके से नहीं लेना है कि हाँ डेट बढ़ गया, डेट बढ़ गया, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ P W B D candidate के लिए है। Non P W B D candidate के लिए भी बढ़नी चाहिए। और मुझे लग रहा है जिस तरीके से एसेस बाद में ये वैकेंसी को कर रहे हैं उस तरीके से और भी असेस करें तो और भी कम से कम दो से चार हज़ार मिनिमम बढ़नी चाहिए एनटीपीसी की वैकेंसी। आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।